कहते हैं जब गीदर की मौत आती है तो वो शहर की तरफ भागता है सोशल मीडिया पर मालदीव के राश्च्रपती मुईज्यू को लेकर ये मौहावरा ट्रेंड कर रहा है भारत से विवाद के बाद मालदीव के राश्च्रपती मुईज्यू चीम पहुँचे हुए है वहीं मालदीव में उनके खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव की तैयारी हो रही है कुल मिलाकर भारत से विवाद के बाद अपने घर में गेर गए हैं मालदीव के राश्रपती प्रधान मंतरी नरेंद्र मूदी पर अपमान जनक टिपड़ी करना मालदीव की सरकार को काफी भारी पड़ता नजर आ रहा है मालदीव सरकार टिपड़ी करने वाले अपने तीनों नेताओं को सस्पेंट कर चुकी है मगर भारत के सक्त रुक्स से मालदीव की सरकार के सिर पर संकट के बादल बंड़ा रहे हैं वहाँ सरकार किरने के आसार देख रहे हैं क्योंकि माल्दीयू में विपक्ष राश्रपती मुहम्मद मुईजू को सत्ता से बेदखल करने की मांग कर रहा है माल्दीयू के सांसद अली अजीम ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर सरेहाम सरकार के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव लाने की मांग की है उन्होंने लिखा कि माल्दीयू के राश्रपती मुहम्मद मुईजू को उनके पद से हटाने के लिए कदम उठाये जाने चाहिए यानि भारत विरोथी कदम उठाकर माल्दीयू की सरकार ही खत्रे में पड़ गई है माल्दीयू के पूरो खेल मंत्री एहमद महलूफ ने कहा है कि भारत के बॉयकाट का माल्दीयू की अर्थवियोस्था पर गहरा असर पड़ेगा मुझे चिंता है कि हमें दोनों देशों के बीच विवाद का खामियाजा भुगतना मुश्किल होगा इसकी वज़े है विवाद के बाद से दो दशक में ऐसा पहली बार हुआ है जब लक्षदीप को गूगल पर सबसे ज़ादा सर्च किया गया है सोशल मीडिया पर लक्षदीप पूरी दुनिया में ट्रेंट कर रहा है प्रधान मंत्री मोधी के लक्षदीप जाने के बाद पूरी दुनिया में लोग लक्षदीप को सर्च कर रहे है इस पूरे विवाद पर न्यूज एटीन इंडिया ने लक्षदीप के प्रशासर प्रफुल पटेल से बात की उन्होंने लक्षदीप का दौरा करने के लिए प्रधान मंत्री की जम कर तारीफ तो की ही ये भी कहा कि लक्षदीप परियाटकों का स्वागत करने के लिए तैयार है वहीं प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी की ये तज़वीरें मालदीयू के घर घर में देखी जा रही है मालदीयू के सत्ता के गलियारे से लेकर आम लोगों के बीच बस इनहीं तज़वीरों की जर्चा है वजह है भारत में चल रहे बॉयकॉर्ट मालदीयू का कैमपेंग अभिनेता अमिताप बच्चन से लेकर क्रेकेटर सचिन तेंदोलकर तक मालदीयू के खिलाब पोस्ट कर चुके है भारत और प्रधान मंतरी नरेन मोदी के खिलाब सोसल मीडिया प्लेटफॉर्म पर मालदीयू के मंतरियों की अपमान जनक टिपनियों की मालदीयू एसोसियेशन आप टूरीजम इंडस्ट्री ने कड़ी निंदा की है एसोसियेशन का कहना है कि ऐसी टिपनियों के निंदा करते हैं क्योंकि हमेशा मुसीबत के वक्त भारत मालदीव के बचाओं में सबसे आगे रहता है इस बीच न्यूज 18 को सुत्रों के हवाले से बड़ी जानकारी मिली है हमारे सुत्र बताते हैं कि मालदीव की सरकार कटरपंथियों के दवाओं में भारत विरोधी स्टैंड ले रही है दरसल मालदीव के कई ऐसे नेता है जो ड्रग डिलरो और कटरपंथी गुटों से फंडिंग ले रहे हैं ये कट्रपंथी गुट भारत से नफरत करते हैं लिहाजा इने खुश करने के लिए मालदीव की सरकार ऐसे कदम उठा रही है जो भारत विरोधी है इस विवात का एक सिरा चीन से भी जोड़ता है मालदीव के राश्पती मोजजू जब सत्ता पर काबिस हुए थे तो वह इस नारे के साथ आए थे इंडिया आउट उन्होंने कसम खाई थी कि मालदीव से भारत के सैनको को वापस बेचेगे और इस पूरी कवायत के पीछे मा आता था लेकिन मोहमद मोजजू अभी चीन में है चीन के सामने नतमस्तक है सवाल है क्या श्रिलंका और पाकिस्तान के बाद अब मालदीव चीन का नया शिकार बनने वाला है चीन के कर्ज जाल में फसकर पाकिस्तान पूरी तरह से कंगाल हो चुका है चीन के कर्ज जाल में फसकर शुलंग का आर्थिक तौर पर बरबाद हो चुका है और अब उसी राव पर मालदीव है कर्ज का दाना फेक कर कैसे मालदीव को भी ड्रैगन अपने खूनी जबड़े में फसाने की तैयारी में है इसका कच्चा चिठा हम आगे खोलेंगे उससे पहले आईए ये जानते हैं कि कैसे मालदीव में कटरपंथियों का दबदबा बढ़ता जा रहा है न्यूस एटिन की इन्वेस्टिगेशन में मालदीव के बारे में बड़ा परदा फार्श हुआ है खुफिया रिपोर्ट के मुताबिक मालदीव की बनी नई सरकार और यहां के राष्ट्रपती कटरपंथियों के हाथों की कटरपुतली बन चुके हैं और बैक डोर से सरकार पर पूरा कंट्रोल इन ही कटरपंथियों का है यह रिपोर्ट सामने आई है कि मौलदीव के राष्ट्रपती ने कटरपंथि संगठोनों से यह वादा किया था कि वो हर हाल में भारत को मौलदीव से आउट करके ही डम लेंगे और इसी एजेंडे को पूरा करने के लिए मौलदीव की जेलों के जरिये आतंकियों और ड्रग तसकरों का नेटवर्क मजबूत किया गया है अब जो जानकारी आप तक पहुँचाने जा रहे हैं वो बेहद खास है बहुत एहम जानकारी न्यू जेटी इन इंडिया को सूतरों से मालूम चला है कि बीते कुछ साल में बड़ी तादाद में बड़ी संख्या में मौलदीव से युवा सिरिया में आतंकी संगठन आईएस आईएस में शामिल हो रहे हैं इतना ही नहीं कटर पंतियों के गुट मौलदीव के राजनेतिक दलों को पैसे तक पहुचाते हैं और साथ ही साथ मौलदीव के राश्टपती मौम्मद मुईजू के इन कटर पंतियों से रिष्टे भी हैं ये बहुत बड़ा खुलासा है सूतरों के हवाले से और इस वजह से बहां कि सरकार उन कटर पंतियों के इशारे पर काम भी कर रही है आगे बढ़ते हैं ये कटर पंति मौलदीव को एक कटर मुस्लिम देश बनाना चाहते हैं इसलिए वो भारत के खलाफ खड़े हैं जबकि भारत और मौलदीव की दोस्ती काफी पूरानी रही है मौलदीव के अंदर एंटी इंडिया प्रफगंडा और वहां आतंग को बढ़ाने में चीन का भी हाथ बताया जा रहा है क्योंकि दुनिया जानती है कि चीन के उकसावे पर मौलदीव के मंत्रियों ने भारत विरोधी ट्वीट किया और जब मौलदीव को लगा कि उनका दाउं उल्टा पड़ गया है तो मौलदीव के राश्रबती मौहम्मद मौईजू सीधे चीन के पैरों में नाक रगडने के लिए पहुँच गये है पिछले कुछ वर्षों में मौलदीव ने चीन से भारी कर्ज लिया है आकणों के मौताविक फिलहाल मालदीव की जीडिपी का करीब 6.5 बिलियन अमेरिकी डॉलर है जबकि मालदीव के बजट का करीब 10 फीजदी हिस्सा चीन का कर्ज चुकाने में चला जाता है भविश्य में अगर कर्ज समय पर नहीं वापिस हुए तो मालदीव के आइलन भी चीन के हाथों में जा सकते हैं वहीं 2023 में मालदीव आने वाले चीनी पर्यटकों की दादाद में अचानक से तेजी देखने को मिली है 2022 में मालदीव पहुँचने वाले टुरिस्टों में चाइनीज 27 वे नमबर पर थे जो 2023 में अचानक से तीसरे नमबर पर पहुँच गए है चीन हमेशा जिनके साथ दील करता है उन्हें बरबाद करके छोड़ता है भारत की साथ तनाओं का चीन पूरा फार्दा उठाना चाता है इसलिए मोईजू के समर्थन में चीन ने उनकी आत्रा को मालदीव के हितों से जुड़ा बताया है लेकिन पूरी दुनिया जानती है कि अगर भारत के लोगों ने मालदीव से मूँ मोड लिया तो उसका बैंड बच जाएगा मालदीव के अर्थविवस्था में पर्यटन के हिस्से डारी बहुत अधिक है वहाँ जीडीपी का करीब 28 प्रतिशत हिस्सा टूरिजम का है और आंकडे बताते हैं कि मालदीव की सेयर करने के लिए सबसे अधिक सेलानी भारत से ही जाते है प्रेटक सेलानी किसी भी देश की अर्थविवस्था का सबसे मजबूत हिस्सा माने जाते हैं लेकिन जो विवाद इन दिनों सामने आया है, जिस तरह से मौलदीव ने अपना ये बयान यहां पर सामने रखा गया, उसके बाद अब यही कहा जा रहा है कि मौलदीव की तरफ ना रुख किया जाए, आम से लेकर खास में घुसा है, अंकड़े देख लीजिए, साल 2020 में 63,000 ऐसे सेलानी रहे, भारतिये सेलानी जो की मौलदीव में गए, इसके अलावा साल 2021 में यह अंकड़ा देखिए, 63,000 से बढ़कर 2,99,000 तक पहुँच जाता है, कोई छोटा अंकड़ा नहीं है, मौलदीव की तरफ रुख करने वाले सेलानीों की जो संकिया है, वो लाखों त अब साल 2023, यानि की जो गया हुआ साल है, उसमें देखिए, 2,99,198 जो सेलानी है, वो मौलदीव की तरफ रुख करते हैं भारत की तरफ से, लेकिन अब ये पूरा विवाद जो सामने है, इसका खामियाजा मौलदीव को, उसकी अर्थविवस्था को प्रेटन के लिहासे भ भारे नुकसान उठाना पड़ेगा, रही बार, भारत के साथ मालदीव के व्यापार की, तो साल 2023 में भारत ने मालदीव से जहां 41.02 करोड डॉलर का निर्यात किया था, वहीं 61.09 लाक डॉलर का आयात किया था, 2022 में निर्यात का आंकड़ा 49.54 करोड डॉलर का था, जबकि आयात का आकड़ा 61.09 लाक डॉलर का था, मालदीव के अर्थवयोस्ता में भारत का बड़ा योगदान है, और कई चीजों को लेकर वो पूरी तरह से भारत पर निर्भर है, लेकिन मालदीव में चीन समर्थित सरकार के सत्ता में आने के बाद से भारत के साथ उसके चांदार तस्वीरे जो हैं, वो यहाँ पर उनके जरिये भारत के लोगों के लिए साज़ा की जाती है, कि देखें लक्षधीव आखर कितना खुबसूरत है, कितनी भववता अपने में लिए हुए है, पिया मोदी की तस्वीरों ने लक्षधीव के मौलदीव से बहतर होन इनका ने पर पर्धान मंतरी नरेंद्र मोदी पर अपति जनक इस टस्वीर को देखने के बाद वो और जाता है, उनकी तरफ से टुुईट आता है जिसके बाद घमासान यहाँ पर मज जाता है, और मंतरी मार्शा शरीव ने भी पूर पूरा विवाद पोरी तरह से यहाँ पर फैल जाता है और देखिए भारत के तरफ से खदम जो उठाए जाते हैं उसके बाद मौल्दीव जो है वो यहां पर जुका नजर आता है अपने तीनों ही डेपुटिया मंत्रियों को उनके जरिये बर्खास कर दिया जाता है निश्कासत कर दिया जाता है विवात बेकाब के खिलाफ और इश्वास प्रस्ताव तक पहुंच गई है